नमस्कार दोस्तों आज डिसकस करेंगे अगेन एक कॉंसेप्ट ओफ फायर फिनाशल इंडिपेंडेंट रिटायर अर्ली बिकॉज ये बहुत यूट्यूब चैनल पे आपने देखा होगा फिनाशल इंफिलेंसर्स इसको बहुत जादा डिसकस करते हैं क्या ये पॉसिबल है ये पॉसिबल है जैसे वो दिखाते हैं कि आप पॉसिबल हो ये एक फिगर पे आप पहुच जाएं और उस फिगर पे पहुचने के बाद आपके खर्चे ऐन्यूल एक्समेंसेज का इतना परसंटेज हो जाए तो आप ऐसे हैवर हैपिली आफ्टर कर लेंगे एक किसी टू 2-2-3-4-5-6-4 कोई भी एक कैल्कूलेट करके बता देते हैं तो जो इनसान उस फिगर पे बैठे हैं इंडिया में भूत लोग बैठे हैं और वर्ल्ड में भी भूत लोग बैठे हैं तो वो क्यों नहीं रेटायर हो जाते हैं ओर जो बच्चा Nee बैगे ìसे सब की काम करते ह है और कोई English movies या पुरानी fairy tales होती थी ever happily after वो ever happily after life में होता ही नहीं है ये बताना है तो ये concept fire का बोलने की जगे इसकी जगे आपको ये calculate करना है कि क्या मैं ऐसा करूं कि जो अपनी नौकरी है एक लिस उसको छोड़ दूं क्योंकि उस नौकरी से आप प्रताडित हैं आप कोई भी tourist place या शान्ती की place या अच्छी place जाकर लोग कहते हैं नहीं मज़ा आता है फिर वहीं हम रह लेंगे कोई ऐसा वो नहीं है इन tourist place के बारे में भी आने वाले कुछ दिनों में वीडियो बनाऊंगा कि ये fantasies जो होती हैं कि हम बड़ी शान्ती की जगे रह ली हवा बहुत अच्छी आ रही है हाँ अच्छी लगती है दो चार पांक साथ दिन ठीक है अच्छी लगती है उसके बाद आपको life में purpose और fulfillment चाहिए जो यहां tourist places पे नहीं मिल सकता कभी भी यहां लंबे दिन रहके देखना experiment करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा समझाऊंगा यह वाली particular बात को समझाऊंगा कि कितने दिन कैसे रह सकते हो क्योंकि वो पानी का change हवा का change खाने का change लोगों का change देखने का change एक बार तो बहुत अच्छा लगता है लेकिन कितने दिन अच्छा लगता है कितने दिन अच्छा लगता है क्योंकि nobody has actually stayed on a very sustainable basis like this because इतनी छुटियां तो किसी को मिलेंगी नी तो ऐसा लगता है वो दो दिन two days three nights three days two four nights maximum ऐसा करके ऐसा लगता है कि हाँ ऐसे में हम जिन्दगी जी लेंगे एक दिन जा रहे हो और आप एक दिन आ भी रहे हो तो बीच में 45 घंटे ही हैं जो आप को जिन्दगी जीने के लिए मिलता है उस जिन्दगी को लोग extra polit करना चाते हैं तो fire का concept के पीछे नहीं भागना चाहिए कोई calculations नहीं करनी चाहिए कुछ भी नहीं करना चाहिए बिकाज आपके aspirations जो हैं वो भी over a period of time change होते रहेंगे आपको आज क्या चाहिए कल क्या चाहिए आपको पता नहीं आपके बच्चों को क्या चाहिए बहुत लोग prepare कर रहे हैं बच्चों की higher education के लिए हो सकता है अगर higher education पर खर्ची ना करना पड़े बिकाज इंडिया में तो at least education को रिटर्स कमा के देने लिए शादियों के लिए लोग prepare करते हैं शादियां भी नहीं चलती शादियां यह नहीं करना आराम से अच्छे चलाता रहे है चलाती रहे हैं हम तुमें साल के पांच लाग दस लाग देते रहेंगे तुम साथ आठ साल तक तुमें दे देंगे जो तुमारी खर्चा हमने इनिशली प्लान किया था तो lot of things will change in coming times don't get into this jargon of returns and यहां पहुच जाओंगा इतनी SIP करा दूँगा जो आप best कर सकते हैं वो उसमें आप करें बॉल जैसे आ रही है उस दो रन वाली को दो रन एक रन को एक रन चक्के माले को चक्के बहुत जादा सोचेंगे कि नहीं यहां तो मैं साड़े तीन सो बनाऊंगा आपको पिछ नहीं पता जो आपकी life की पिछ है और life की पिछ क्या है जो environment है वो आपके control में नहीं है macro economics अभी से पहले कोविड आया था अभी एक geopolitical कुछ चल रहा है आगे भी geopolitical economical कुछ चलता रहेगा आपके हात में नहीं है what you have to do is lead the inflation try to do better than most of the people around और have a benchmark ठीक है try to do and उसमें be very intelligent because क्या होता है ये वाला एक इनसान है आप ये हैं ये आपसे better कर रहा है तो अब आप ये try to do तो better नहीं कर पाए पट ये इनसान पता नहीं मुरकता में खांखा पैसे लगा रहा है इसके पता नहीं कौन कौन से फर्माईशी program कुछ तरह के हैं आपके अंदर अलग तरह का ठ धर्मपत्नी तो यहीं कुछ कर दी थी बट उसको यहां बिल्कुल नहीं थी housework उसको थोड़ा प्रोसाहित करके यहां लिया है तो as a package आप somewhat यहां आगे और अपनी सूझ भूच दिमाख अकल विवेग बुति चेतना सब जिगा के ठीक है आप यहां से यहां भी जा सकते है despite doing relatively इतने ही only वहां पर आप इतने ही पीछे हैं लेकिन आपका जो पीछे back end पर program चल रहा है खूब सारा उससे आप खहीं आगे जा रहे हैं यह सारी चीज़ें मैं अपने members को workshop के तरीके से ideas देता हूं बताता हूं because एक-एक idea पर एक-एक डेट गंटा लग जाता है एक से ड सी चीज़ों पर चर्चा रहेगी आप मेरे को membership ले सकते paid membership ले सकते हैं मेरा आने वाला course है एक happiness course 2.05 classes iconic course रहेगा उसको miss मत करना वह happiness practicality में चीज़ें जी कर वहवारिकता से जी कर आपकी life में अराम से आ जाएगी तो इस happiness को हम लाएंगे अपने जीवन में उस चीज़ के ल करता हूं इसमें आपको time बिल्कुल खर्च करने के जरूत नहीं है अपने numbers के पीछे नी भागना अपने numbers को बढ़ाना यह numbers को count करना तो जो आदमी 60 65 में होगे जो पैसे कमाने बंद करते है तब यह number कमाना मैं पैसे कमाने बंद करते हूं मेरे पास कितना है कितना पैसा हो कितना पैसा हो तो enough है that is no answer don't run after money just do fulfilling things in life money will come as a result of it आप में अपने अंदर लोगों में income generating skill एड़ करनी है वो मैं course में बहुत माध्यम से इस चीज़ को बहुत ज़्यादा बताऊँगा क्योंकि भै पैसे का नहीं होता भै ये की बेर में skill नहीं है जिसके में skill हो उसको तो कुछ करना ही नहीं है आपको बहुत प्यारा गाना गाना आता है कि शोरत दा टाइप हो आप या अभी जीत के अरी जीत सिंग्या या कोई और उससे लीचे सिंगर गया हो ख़ए भी गाना गात हो पैसे मिल जाएंगे skill है ना आपके अंदर उनको भेह नहीं होता कि भुखे मरेंगे कोई भी skill है जो आपके साथ रह सकती है प्रॉलम क्या है लोगे उपास actually skill नहीं है लोग उठा के phone call कर रहे है या बहुत भी mundane सी job कर रहे है एक कोई coding coding कर रहे है ये करने दुनिया कर रही है वो आपको पता है कि अप एक उमर के वाद आपके आखों में दर्द हो जाएगा अपके सर में दर्द होगा आपकी आत्मा चुच जाएगी ये कोई कामा और नया आदमी और अच्छा करने लग जाएगा आपसे इसलिए वो डर और भै है कि भाई सब किसी तरह उस नंबर पर पहुंच जाओ और वहां से मैं जल्दी से रिटायर हो जाओ ये भै उन लोगों में नहीं आता जिनमें एक सस्टेनिंग स्किल है कोई भी स्किल जो कभी भी जीते अपने आखरी टाइम तक कर सकते हैं और उसमें पैसा ले सकते हैं अगर आपने अपनी 60s में अन करने का जो गाट फिट किया हुआ है 70s में किया हुआ है तो देन दा नंबर विच इस रिक्वाइड इस एक्चुली वरी लो तो डू योर उन थिंग हम ये नंबर जो कैलकुलेट करते हैं इसमें लेते हैं कि भहिया बस आप आपका इतना खर्चा होगा इतना ये इनने कॉर्पस बता दिया और फिर उसको फोर परसंट, सिक्स परसंट, एट परसंट कुछ कर लेते हैं कि ग्रो करेगा इतना निकालोगे, ये करोगे ये पुरानी अमरिकों नो ने भी अभी निकाला था जो अब हमारे जैसे अंकुर वारीकुजी और बाकी लोग ये सब अभी ये स्टोरिया सुना रहे हैं उनकी जो उनने 20 साल पहले उनने सुना नहीं बंद कर दिया को आदमी शादी ही ना करे फिर उसको कितने चीए और फिर कर ले अचानक से डिसीजन बद्ली होगे आप 20s 30s में बोल रहे हैं तो मैं ऐसे रिटार हो जाओंगा सडनली इतना अकीला पन हुआ लाइफ में तो फिर केल्कुलेशन इसले नहीं हो सकती क्योंकि अपना मन चंचल है पुष्पा रजिश्च खना का डियालोग रहता था तो मन चंचल है अब चंचल मन तो कभी भी कुछ स्टार्ट कर सकता है कम कर सकता है तो हमारा फोकस होना चाहिए अपने अंदर इंकम एनरेटिंग जनरेटिंग कैपेबिलेटी में पैसा कमा हुई इतना और इतना होना चाहिए धन और वहभव कि फिर आपको कहीं हिसाब रखने की जुरूती ना हो चोटी चीजों का मोटी चीजों का हिसाब रखें चोटी चीजों का हिसाब ना रखें कि मेरा पेट्रोल का खर्चा कितना है ड्रैवर का खर्चा कितना है म और इस तरह के topics आपके लिए लाते रहेंगे, thank you very much.